Hello guys, welcome back to my channel. आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Dharmista Official में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ उड़ीसा राज्य के बारे में। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो गाइस, मैं आज की वीडियो शुरू करती हूँ। उड़ीसा भारत का एक खूबसूरत राज्य है जो अपने आकर्षित समुद्र तटों, दर्शनीय मंदिरों, खूबसूरत पर्यटन स्थलों के लिए फेमस है। जगन्नाथ पुरी मंदिर और कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा के सबसे प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक है। इसके अलावा उड़ीसा धान की खेती और रोमांचित कर देने वाले स्थानों के साथ साथ ऐतिहासिक स्मारकों के लिए भी जाना जाता है। उड़ीसा राज्य के नृत्य की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। उड़ीसा की कला, संस्कृति, त्योहार और संगीत इस राज्य को अपनी अलग ही पहचान दिखाते हैं। उड़ीसा घूमने के लिए पर्यटक भारी संख्या में आते हैं और यहाँ के खूबसूरत नज़ारों का दिल खोलकर आनंद लेते हैं। उड़ीसा के इतिहास को देखने पर हम पाते हैं कि उड़ीसा को पहले कलिंगा और उत्कल के नाम से जाना जाता था। उड़ीसा राज्य का नाम कई बार बदला गया है। उड़ीसा पर मुगल सल्तनत और अंग्रेजों का कब्जा भी रह चुका है और यह राज्य सन 1508 पराधीनता की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। शायद आप लोग नहीं जानते होंगे कि हिटलर ने दूसरे विश्व युद्ध के दौरान उड़ीसा पर कब्जा करने की योजना बनाई थी, क्योंकि हिटलर का मानना था कि उड़ीसा में बहुत अधिक प्राकृतिक पदार्थ है जिससे वह कोई भी जंग जीत सकते थे। लेकिन हिटलर का यह सपना मात्र एक सपना बनकर रह गया। इसके अलावा उड़ीसा मौर्य साम्राज्य के शासक अशोक से संबंधित है। दो सौ इकसठ ईसा पूर्व कलिंग युद्ध के दौरान नरसंहार देखने के बाद अशोक का हृदय परिवर्तन इसी स्थान पर हुआ था और उन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। दूसरी शताब्दी में खोरवेल और दसवीं शताब्दी तक भोमकारा वंश का शासन इसी स्थान पर रहा। उड़ीसा की संस्कृति के बारे में बहुत कम लोगों को यह पता होगा कि यहाँ बासठ समुदाय के लोग निवास करते हैं और सभी समुदाय के लोगों की एक अपनी अलग ही पहचान है। उड़ीसा में बोली जाने वाली प्रमुख भाषा उड़िया है, लेकिन इसके अलावा यहाँ कुछ अन्य भाषाओं का भी उपयोग किया जाता है। संबलपुरी भाषा यहाँ की एक अन्य प्रमुख भाषा है। उड़ीसा राज्य में कई त्योहार मनाए जाते हैं जिनका अपना एक अलग ही महत्व है और यह त्योहार उड़ीसा राज्य की कला, संस्कृति और परंपरा को उजागर करने में अपनी भूमिका निभाते हैं। उड़ीसा के प्रमुख त्योहार में शामिल कलिंग महोत्सव, चंदन यात्रा यह दिनों का आकर्षित त्योहार है। दुर्गा पूजा जो कि सितंबर से अक्टूबर महीने में मनाए जाने वाला त्योहार है। कोणार्क नृत्य महोत्सव और जून जुलाई के महीने में भगवान जगन्नाथ की यात्रा दर्शनीय होती है। इसके अलावा यहाँ उड़ीसा में रेत कला, फैशन और रॉक शो, मनोरम भोजन और साहसिक खेलों की गतिविधियों का आनंद भी ले सकते हैं। उड़ीसा नृत्य को दुनिया भर में सहारा जाता है और यहाँ के लोक नृत्यों को देखने और सीखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। उड़ीसा नृत्य की मुद्राएं बहुत आकर्षित और दिलचस्प होती है। मन करता है कि बस देखते ही जाओ। उड़ीसा नृत्य को सबसे पुराना माना जाता है जो कि आर्कोलॉजी से प्रमाणित हुआ है। सोने चांदी पर की जाने वाली तार की खूबसूरत कारीगरी उड़ीसा को अलग ही पहचान दिलाती है और यह फिलग्री के नाम से प्रसिद्ध है। इस कला को गौर से देखने पर पाते हैं कि सोने और चांदी पर कितनी बारीकी से काम किया गया है। आपको बता दें कि गणतंत्र दिवस की झांकी में उड़ीसा की इस खूबसूरत कारीगरी को शामिल किया जाता है।
तो चलो गाइज, हम जानते हैं उड़ीसा के रोचक तथ्य के बारे में। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिएगा। उड़ीसा की संभल और इक्कत झाड़ियाँ भारत में बहुत अधिक प्रसिद्ध है। यह झाड़ियाँ हाथों की कारीगरी से बनाई जाती है। भारत के उड़ीसा राज्य में तालसरी नदी के पास सबसे अधिक रेड क्राफ्ट पाए जाते हैं, जो कि एक दुर्लभ प्रजाति के होते हैं। उड़ीसा की मयूरभंज जगह चाइल्ड लेबर से पूरी तरह मुक्त है और यहाँ बच्चों से कोई काम नहीं कराया जाता। उड़ीसा में हनुमान जी की सबसे बड़ी मूर्ति स्थित है, जो कि पंपोस में स्थित है और यह स्थान हनुमान वाटिका के नाम से प्रसिद्ध है। उड़ीसा जितना खूबसूरत राज्य है, इतना स्वादिष्ट यहाँ का पकवान है, जो कि पर्यटकों के मुंह में पानी ले आता है। उड़ीसा के सबसे ललित डिश में शामिल दही बल्ला और आलूदम बहुत अधिक प्रसिद्ध है, जो कि उड़ीसा राज्य की गली गली में मिल जाएगा। सेव पूड़ी और रसगुल्ला भी पसंदीदा पकवान है। यदि आप उड़ीसा जाने का प्लान बना रहे हो तो यहाँ का दलमा खाना बिल्कुल भी मत भूलना। इसके साथ ही आप यहाँ की पानी पूरी और स्वीट फूड जरूर चखें। वह पर्यटन जो नॉन वेजिटेरियन उनके लिए यहाँ का हर तरह का खाना मिल जाएगा। अगर आप उड़ीसा पर्यटन स्थलों की यात्रा पर जाने की तैयारी कर रहे हो तो हम आपको बता दें कि उड़ीसा जाने के लिए सबसे अच्छा समय अक्टूबर से फरवरी के बीच का माना जाता है, क्योंकि इस समय के दौरान मौसम पर्यटक के लिए अनुकूल होता है और आप उड़ीसा और इसके प्रमुख पर्यटन स्थलों की यात्रा आसानी से कर सकते हैं। अगर आपको उड़ीसा के घूमने के स्थलों के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बता देना, मैं उसके एक अलग से वीडियो बना दूंगी। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बाजू बाजू घंटी बटन उसको दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching, bye.